नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 22 जुलाई 2021 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें। सबसे पहली अपडेट है यहाँ पर देखिए, चयन बोर्ड से लेकर के और DIOS को लेकर के लिखा है, DIOS कर रहे गणित के पद पर विज्ञान शिक्षक की नियुक्ति। एससी कोटे में चयनित शिक्षक की अनारक्षित श्रेणी के पद पर नियुक्ति की कोशिश। इस तरह बहुत जिलों में देखा गया किस तरह की समस्याएं आती हैं। <clears throat> लिखा है, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से आरक्षित एससी कोटे में चयनित विज्ञान शिक्षक की नियुक्ति जिला विद्या निरीक्षक मनमाने तरीके से अनारक्षित कोटे की गणित शिक्षक पर नियुक्ति कर रहे हैं। जिला विद्या निरीक्षक जिस विद्यालय में ये नियुक्ति कर रहे हैं वहां पर पहले से ही गणित का कोई शिक्षक जो है वो नहीं है। ऐसे में गणित शिक्षक की जगह विज्ञान के शिक्षक की नियुक्ति किए जाने के बाद विद्यालय में छात्रों को गणित पढ़ाने के लिए शिक्षक नहीं होने पर समस्या खड़ी हो गई है। प्रयागराज का मामला है ये, और यहाँ पर एक स्कूल है जिसका नाम है परमान सरस्वती परमानंद सिन्हा इंटर कॉलेज सरस्वती पर कौड़िहार। ठीक है, यहाँ पर ये पूरा मामला है। तो लिखा है यहाँ पर कि एससी कोटे से जो चयनित शिक्षक है, ठीक है, आ, उसकी नियुक्ति जो है वो अनारक्षित सीट पर कर रहे हैं। तो इस तरीके से बहुत जगह मामला देखने को मिला है और यहीं पर गड़बड़ी होती है। अभी तो किसी ने किसी तरीके से ज्वाइन करवा देंगे, बाद में मामला कोर्ट में चला जाता है और जब भर्ती होता है बेचारा परेशान होता रहता है जीवन। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर अपडेट है जेईई मेंस को लेकर के। लेकिन मैथ्स ने फिर विद्यार्थियों को घुमाया। अप्रैल में थी प्रस्तावित परीक्षा, पहले दो दिन बीआर्क और बीटेक के पेपर। देश के प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग संस्थानों में प्रवेश के लिए जेईई मेंस का तीसरा चरण मंगलवार से शुरू हो गया है। कोरोना संक्रमण के कारण अप्रैल में प्रस्तावित परीक्षा स्थगित कर गई कर दी गई थी। 20 से 24 जुलाई तक इस परीक्षा का आयोजन हो रहा है और इसमें मैथ्स का पेपर काफ़ी टफ आया था और इस वजह से यहाँ पर देखिए अपडेट ये दी गई है। छात्रों ने कहा पिछले दोनों सत्रों की अपेक्षा आसान था पेपर। मतलब यहाँ पर अलग अलग अभ्यर्थियों का अलग अलग कहना है। लखनऊ विश्वविद्यालय की अपडेट यहाँ पर लिखे कि प्रवेश के लिए जो आवेदन तिथि है चौबीस जुलाई तक, सॉरी इकतीस जुलाई तक बढ़ा दी गई है। अगली ये अपडेट है असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर के। लिखा है असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती पर फिर खड़े हुए सवाल। अनारक्षित वर्ग में पीजी में पचपन प्रतिशत से कम वाल, अंक वालों का किया गया चयन। अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसरों की भर्ती पर फिर से सवाल खड़े हुए हैं। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने नियम शर्तों की अनदेखी कर अभ्यर्थियों का चयन किया है। इस गड़बड़ी का खुलासा आरटीआई में हुआ है। आयोग ने विज्ञापन संख्या सैंतालीस में समाजशास्त्र विषय में अनारक्षित वर्ग में चयनित एक सौ छियासठ अभ्यर्थियों में से आरक्षित वर्ग के पांच ऐसे अभ्यर्थियों का चयन किया गया जिनके अंक परास्नातक में पचपन प्रतिशत से कम हैं। विज्ञापन की शर्तों के अनुसार स्नातकोत्तर स्तर पर पचपन प्रतिशत अंक अनिवार्य थे। मेरिट में मामूली अंकों से चूकने वाले अभ्यर्थियों ने आयोग में आरटीआई में सूचना मांगी तो पता चला कि ओबीसी के तीन ऐसे अभ्यर्थियों का अनरिजर्व कैटेगरी में चयन हुआ, जिन्हें पीजी में पचास दशमलव नब्बे, तिरपन दशमलव तीस और चौवन दशमलव दो सात अंक मिले थे। इसी प्रकार एससी के दो ऐसे अभ्यर्थियों का अनारक्षित में चयन हुआ है जिन्होंने पीजी में चौवन दशमलव दो नौ और बावन दशमलव आठ नौ फीसदी अंक प्राप्त किए थे। अभ्यर्थियों का कहना है कि विज्ञापन में आरक्षण का लाभ लेकर ओबीसी और एससी में आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों का चयन उनके वर्ग में ही होना चाहिए था। अधिक अंक लेकर भी सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार वे अनारक्षित में शामिल नहीं हो सकते। तो यहाँ पर अभ्यर्थियों का कहना है कि भले एससी के या ओबीसी के कैंडिडेट हैं, लेकिन जब उनका अनारक्षित में चयन हुआ तो पचास पीजी में पचास प्रतिशत कम से कम नंबर होने चाहिए थे। तो ये पूरा मामला है आरटीआई के जरिए यहाँ पर इस चीज़ का खुलासा हुआ। इस पर अभ्यर्थियों ने जो सवाल हैं वो खड़े किए हैं। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। एक सभी अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है कि पचास हज़ार युवाओं को दिसंबर तक सरकारी नौकरी मिलेगी, योगी जी ने कल कहा है। आबकारी सिपाही के ज्वाइनिंग लेटर डिस्ट्रीब्यूशन समारोह में उन्होंने कहा कि दिसंबर तक पचास हज़ार नौकरियां दी जाएंगी। देखिए क्या लिखा है, पूरा अपडेट देखिए। यहाँ पर लिखा है, यूपी में मिशन रोजगार के तहत मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से चयनित एक सौ तीस आबकारी निरीक्षकों को नियुक्ति पत्र वितरित किए। नवनियुक्त आबकारी सिपाहियों को बधाई देते हुए सीएम योगी ने कहा कि लोक सेवा आयोग ने ईमानदारी और पारदर्शिता से चयन किया है। आपको किसी भी स्तर पर किसी सिफारिश की जरूरत नहीं पड़ी होगी। आप सभी की कार्य पद्धति, आचरण और अच्छा व्यवहार रहे, यही अपेक्षा है। इस मौके पर उन्होंने कहा कि दिसंबर तक पचास हजार और नौजवानों को सरकारी नौकरियां दी जाएगी। तो फिलहाल दिसंबर तक पचास हज़ार और भर्तियां होंगी। किस विभाग में कितनी भर्तियां होती है ये तो ऐसा कुछ ब्यौरा नहीं दिया गया, लेकिन यह है कि पचास हज़ार और अभ्यर्थियों को नौकरियां दी जाएंगी, ये बात जरूर कही गई है। आप लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश में मिशन रोजगार चल रहा है। विभिन्न विवादों विभागों में जो भी पद खाली हैं, इन पदों को शीघ्र भरने की बात कई बार मुख्यमंत्री द्वारा कही गई है। कहीं पर अमल हो रहा है, कहीं पर बिल्कुल भी अमल नहीं हो रहा है। बढ़ते हैं हम लोग अगली अपडेट की तरफ। एलटी ग्रेड कला के चयनितों को लेकर के अपडेट है कि इनकी काउंसलिंग जल्द करवाई जाएगी। शिक्षा निदेशालय ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। काउंसलिंग की जांच के बाद शिक्षा निदेशालय को भेजी जाएगी फाइल। महीनों की प्रतीक्षा के बाद एलटी ग्रेड दो हज़ार अठारह के तहत कला विषय में चयनित अभ्यर्थियों को बड़ी राहत मिली है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जांच करने के बाद उनकी फाइल शिक्षा निदेशालय को भेज दी है। आयोग ने जिन नब्बे अभ्यर्थियों की फाइलें शिक्षा निदेशालय को भेजी है, उनकी काउंसलिंग की तैयारी शुरू हो गई है। निदेशालय सारी प्रक्रिया पूरी करके जुलाई के अंत तक अथवा अगस्त के प्रथम सप्ताह में काउंसलिंग का कार्यक्रम जारी कर देगा। काउंसलिंग पूरी होते ही शासन की मंशा के अनुरूप चयनितों की शीघ्र नियुक्ति दिलाई जाएगी। तो कुल मिलाकर के जो कला में बीएफए नॉन बीएड वाले अभ्यर्थी थे उन सभी के लिए अपडेट है ये।
बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर जो अगली अपडेट है वो देखिए ऑनलाइन ट्रांसफ़र को लेकर के है। TGT PGT online transfer को लेकर के यहाँ पर अपडेट है कि ऑनलाइन ट्रांसफ़र में मनमानी, शिक्षकों के आवेदन मंजूरी से रोके। सात हज़ार दो सौ छब्बीस आवेदन पंजीकृत हुए थे, जबकि दो हज़ार दो सौ चौवन अभी अंतिम रूप से जमा हो पाए। इसमें भी पचास फीसदी से अधिक आवेदन प्रबंधकों प्रधानाचार्यों ने रोक लिए। मतलब जो आवेदन फाइनल रूप से सबमिट हुए थे उसमें भी पचास प्रतिशत ज़्यादा प्रबंधकों ने और प्रधानाचार्यों ने रोक लिए। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों के स्थानांतरण के लिए आवेदन अग्रसरण में प्रबंधकों की मनमानी ने पूरी प्रक्रिया को औचित्यहीन बना दिया है। प्रधानाचार्यों, प्रधानाध्यापकों, प्रवक्ता, सहायक अध्यापकों के स्थानांतरण के ऑनलाइन आवेदन को प्रबंधकों से मंजूरी ही नहीं मिली। इसमें अधिकतर ऐसे मामले जिसमें प्रधानाचार्यों ने भी आवेदन को लटकाए रखा हुआ है। बात घुमा फिरा करके वही है, यहाँ पर अब पहले ऑफलाइन ट्रांसफ़र होते थे, अब ऑनलाइन ट्रांसफ़र किया गया है, लेकिन इसमें भी काफ़ी सारे झोल हैं। इस आवेदन प्रक्रिया में सही से काम नहीं हो पा रहा। प्रबंधक और प्रधानाचार्य अभी भी मनमानी पर उतारू हैं। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती को लेकर के अपडेट है कि 2003 पदों पर आए पंचानवे हज़ार आवेदन। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती में आवेदन की जो तिथि थी दोबारा से खोली गई थी वेबसाइट है, और इसमें करीब करीब देखा जाए तो आठ हज़ार आवेदन और जो हैं वो आए हैं। पहले देखा जाए तो यानी जब अप्रैल में जब आवेदन लिए गए थे तो लगभग यहाँ पर सत्तासी हज़ार आवेदन आए थे। अब इस समय जो टोटल आवेदन है वो पंचानवे हज़ार हो गए, तो लगभग आठ हज़ार आवेदन जुलाई में और से बढ़ फिर से बढ़े हैं। तो फिलहाल वेबसाइट अब क्लोज कर दी गई है, क्लोज हो गई है, और जो अभ्यर्थी आवेदन किए हैं वो अपनी परीक्षा की तैयारी करें। पंचानवे हज़ार पदों पर पंचानवे हज़ार अभ्यर्थी इस भर्ती में अब शामिल हो गए हैं और जो भी पद हैं उसके लिए अब परीक्षा होगी। हालांकि परीक्षा की डेट I think अभी तक जारी नहीं की गई है। सॉरी, यहाँ पर मैंने बोल दिया कि परीक्षा की तिथि अभी जारी नहीं की गई, जबकि परीक्षा की तिथि जो जारी कर दी गई है, तो जो पद तिथि जारी की गई है उसी के अनुरूप आप लोग अपनी तैयारी करें। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर अपडेट है प्रधानाचार्य भर्ती को लेकर के राजस्थान लोक सेवा आयोग से यानी आरपीएससी से नौ सौ अट्ठासी पदों पर जो है प्रधानाचार्यों की भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन हो रहे हैं। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग इसमें सत्ताईस अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ये नीचे वेबसाइट दी गई, इस वेबसाइट पर जा कर के आप लोग आवेदन कर सकते हैं। उनहत्तर शिक्षक भर्ती को लेकर के एक बड़ी अपडेट आ रही है। लिखा है तीसरे चरण में खाली रह गए पदों को भरने के लिए चौथी काउंसलिंग की मांग। प्रदेश के परिषदीय विद्यालयों के लिए उनहत्तर शिक्षक भर्ती में तीन चरण की काउंसलिंग पूरी होने के बाद जो पद खाली बचेंगे उस पर चौथी चरण की काउंसलिंग भी करवाए जाने की मांग की गई है। अभ्यर्थियों ने प्रदेश सरकार एवं बेसिक शिक्षा मंत्री से खाली पदों को भरने के लिए एक और काउंसलिंग कराने की मांग की है।
मांग करने वाले अभ्यर्थियों का कहना है कि लगभग 600 सीटों में अभ्यर्थी अनुपस्थित रहने के कारण सीटें खाली रह गईं। ऐसे में एक और काउंसलिंग करके सीटों को भरा जाए। सीबीएसई रिजल्ट की बात कर लेते हैं तो सीबीएसई का जो रिजल्ट है आपका इकतीस जुलाई को आ सकता है। इसके बारे में यहाँ पर अपडेट दी गई। लिखा है सीबीएसई ने कक्षा बारहवीं के नतीजों को अंतिम रूप से अंतिम रूप देने के लिए तय की गई तारीख 22 जुलाई से बढ़ाकर के 25 जुलाई कर दी। सभी स्कूल अब 25 जुलाई को शाम 5 बजे तक इस काम को पूरा कर सकते हैं। जो स्कूल तय तिथि तक मॉडरेशन नहीं करेंगे उनका रिजल्ट अलग से जारी किया जाएगा। सीबीएसई को इकतीस जुलाई तक बारहवीं का रिजल्ट जारी करना है। तो कुल मिलाकर के जो आपका रिजल्ट है सीबीएसई का वो इकतीस जुलाई को आ सकता है। एक बहुत बड़ी अपडेट आप सभी के लिए, हालांकि यहाँ पर थोड़ा सा झटका जरूर लगा है लेकिन अपडेट अच्छी है। लिखा है यूपी कैबिनेट का फैसला, संस्कृत विद्यालयों के लिए मानदेय पर रखे जाएंगे शिक्षक। आप लोग जानते होंगे कि उत्तर प्रदेश में बहुत सारे ऐसे संस्कृत विद्यालय हैं जहां पर पद खाली हैं। इन पदों पर जो भर्तियां हैं वो चयन बोर्ड के माध्यम से होनी थी, लेकिन चयन बोर्ड अभी TGT PGT में ही अटका हुआ है, इस वजह से भर्तियां यह नहीं हो पा रही हैं। और ऐसे में अब सरकार ने आदेश दिया है कि इन विद्यालयों के लिए, संस्कृत विद्यालयों के लिए जो शिक्षक हैं वो मानदेय पर रखे जाएंगे। किसको कितना वेतन मिलेगा यानी मानदेय मिलेगा, तो लिखा है पूर्व मध्यमा स्तर के शिक्षण कार्य के लिए प्रतिमाह बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे और उत्तर मध्यमा के लिए पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर दिया गया है कि सहायता प्राप्त संस्कृत माध्यमिक विद्यालयों और राजकीय संस्कृत विद्यालयों में शैक्षिक सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस में बाईस तेईस में ग्रीष्म अवकाश की अवधि को छोड़ करके या नियमित चयनित शिक्षक के आने तक जो भी पहले हो अस्थायी रूप से मानदेय पर शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। शिक्षक भर्ती के लिए हर जिले में सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय के प्रबंधक की अध्यक्षता में एक चयन समिति का गठन किया जाएगा। योगी कैबिनेट ने बुधवार को प्रस्ताव पारित कर दिया। प्रदेश सरकार के प्रवक्ता सिद्धार्थ सिंह ने बताया कि संस्कृत विद्यालयों में शिक्षकों की कमी को दूर करने एवं पठन पाठन की सुचारू व्यवस्था करने के लिए मानदेय पर शिक्षक नियुक्त किए जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे ऐसे पद हैं जहाँ पर खाली हैं यहाँ पर, तो कुल मिलाकर के यहाँ पर अच्छी जो शिक्षक हैं उनकी नियुक्तियाँ की जाएंगी। ठीक है, तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।